सो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। बाइनेंस एक्सचेंज अगर आप यूज करते हैं दोस्तों तो बाइनेंस का रूल चेंज हो चुका है crypto deposit, withdrawals and crypto में ट्रेडिंग करने का। अगर आप बाइनेंस के यूजर्स हैं तो इस वीडियो को मिस मत करें, क्योंकि दोस्तों अगर आप लोग को पता हो तो क्रिप्टो पे 30% टैक्स और 1% टीडीएस लगाया गया है डिपॉजिट एंड विड्रॉल पे। डिपॉजिट करेंगे उसमें भी 1% एंड विड्रॉल करेंगे क्रिप्टो तो उसमें भी आपको 1% टीडीएस देना होगा। बाकी प्रॉफिट पे 30% टैक्स देना होगा, ये तो आपको पता है। लेकिन दोस्तों बाइनेंस जो कि 15 अगस्त को फाइनली इंडिया में वापस आ गया है 2024 में एफआईयू रजिस्ट्रेशन के साथ, तो अब क्या हो रहा है कि अगर आप बाइनेंस एक्सचेंज के यूजर्स हैं तो अब क्रिप्टो डिपॉजिट विड्रॉल्स करेंगे, ट्रेडिंग करेंगे तो वहां पे इंफॉर्मेशन को फिल करना होगा, तभी वो 100% क्रिप्टो आपका डिपॉजिट होगा, फिर विड्रॉल्स होगा। तो सारी जानकारी दोस्तों मैं इस वीडियो में कवर करूंगा ताकि आपसे गलती ना हो, क्योंकि दोस्तों बाइनेंस अब इंटरनेशनल नहीं रहा, अब बाइनेंस अब इंडिया का हो चुका है, एफआईयू के कस्टडी में आ चुका है और उसके तहत आपको अब ट्रेडिंग करना होगा। प्रत्येक ट्रेडिंग पे, प्रत्येक डिपॉजिट पे अब यहाँ पे नजर है, जिससे कि आप कहीं भी इधर उधर करेंगे तो आपके घर नोटिस आ सकता है या फिर किसी भी प्रकार की परेशानी का सामना आपको करना पड़ सकता है। सो सारी जानकारी मैं कवर करूंगा इस वीडियो में ताकि आपसे कोई भी गलती मिस ना हो। और यहीं पे दोस्तों एक और चीज है कि आप क्रिप्टो डिपॉजिट विड्रॉल्स में कुछ गलती करते हैं तो आपका पैसा पानी में चला जाएगा, तो उस चीज को किस तरह से ध्यान में रखेंगे चलिए जानते हैं। देखिए दोस्तों यहाँ पे जैसा कि आपको बता दूं कि क्रिप्टो पे 30% टैक्स और 1% टीडीएस लगाया गया है। क्रिप्टो में ट्रेडिंग करते हैं और आपका प्रॉफिट होता है तो उस पे जस्ट एग्जांपल अगर आप क्रिप्टो में दस हजार रुपये इन्वेस्टमेंट किए किसी भी कॉइन में और दस हजार इन्वेस्टमेंट किया और दस हजार का पंद्रह हजार हो गया है, तो जो पांच हजार आपका प्रॉफिट हुआ है उस पे आपको 30% टैक्स देना पड़ेगा। बाकी जब आप क्रिप्टो में लेन देन करते हैं, डिपॉजिट करते हैं, विड्रॉल्स करते हैं तो उस पे आपको 1% टीडीएस देना होता है। तो 1% जब टीडीएस देंगे दोस्तों तो वो आप क्लेम कर सकते हैं। जब आप टीडीएस फाइल करेंगे, जब आईटीआर फाइल करेंगे तो क्लेम हो जाता है, लेकिन जो 30% टैक्स है वो आपको गवर्नमेंट को देना पड़ेगा, यही रूल्स है। तो वहीं पे फिलहाल जो इंटरनेशनल एक्सचेंज था सभी को बैन कर दिया था इंडिया में लगभग जनवरी के महीने में, दिसंबर जनवरी के महीने में प्ले स्टोर से सभी को रिमूव कर दिया। लेकिन दोस्तों धीरे धीरे क्या है कि सब एफआईयू रजिस्ट्रेशन करवा के इंडिया में वापस आ गया, जैसे कि दोस्तों कुकॉइन हो गया, बाइनेंस हो गया और भी बहुत सारे एक्सचेंजेस जो कि अभी एफआईयू रजिस्ट्रेशन के अंदर प्रोसेस में है। जैसे ही उसका कंप्लीट हो जाता है फिर से वो एज ए एफआईयू के कस्टडी में इंडिया में रन करेगा, जैसे कि आपका बिटगेट हो गया, Bybit हो गया, ये सब भी। तो फिलहाल अभी बाइनेंस पे एक काम कंप्लीट हो चुका है और बाइनेंस फुल्ली रजिस्टर हो चुका है एफआईयू और उसके कस्टडी में आ चुका है। जहां पे क्या दोस्तों कि अगर आप बाइनेंस से क्रिप्टो डिपॉजिट और विड्रॉल्स करते हैं तो उस पर आपको इंफॉर्मेशन फिल करना होगा। वो इंफॉर्मेशन क्या होगा दोस्तों, जैसे कि सपोज डेट हम बाइनेंस को ओपन करते हैं, यहाँ पे डिपॉजिट है, ओके। अब डिपॉजिट करेंगे दोस्तों, जैसे कि हमें यूएसडीटी डिपॉजिट करना है या फिर कोई भी कॉइन हैमस्टर्स हो गया, बिटकॉइन हो, डिपॉजिट करना है। तो जैसे कि हम यूएसडीटी डिपॉजिट करना चाहते हैं तो उस पर क्लिक करेंगे। अब कौन से नेटवर्क के माध्यम से डिपॉजिट करना चाहते हैं, जैसे कि हम कोई भी नेटवर्क लेते हैं, जैसे कि बीएनबी लेते हैं, बाइनेंस स्मार्ट चेन। अब यहाँ पे जो एड्रेस है, जो क्यूआर कोड है, इसे हम कॉपी करते हैं और किसी फ्रेंड से या फिर किसी के माध्यम से हम यूएसडीटी लेना चाहते हैं कि भैया आप हमें एक लाख का यूएसडीटी दे दो हमारे इस एड्रेस पे, ओके। आप उसे एड्रेस दे देते हैं, वो अपने किसी भी, चाहे वो वॉलेट हो चाहे किसी एक्सचेंज से हो, वो आपको ट्रांसफर कर दिया, ओके। उसके पास डन हो जाएगा, लेकिन आपके पास शो करेगा 99% लेकिन 100% डन नहीं होगा, आप उसे यूज नहीं कर पाएंगे। अब यहाँ पे जो रूल्स ला दिया है कि आप जिसके द्वारा ये पैसा आपके अकाउंट में आया, एक्सचेंज में, बाइनेंस में, चाहे किसी भी सोर्स से हो, वो उसका इंफॉर्मेशन आपको फिल करना होगा। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे कि लगभग एक हजार निन्यानवे यूएसडीटी एक बंदे को हमने भेजा था, जिसमें दोस्तों यहाँ पे क्या बोल रहा है, in order to comply with regulatory requirement please provide the sender information so that transfer can be pursued. मतलब दोस्तों क्या है कि हमने यहाँ से उसे भेज दिया था और मेरे में डन हो चुका है, लेकिन उसमें भी शो कर रहा है, लेकिन यहाँ पे क्या है कि इंफॉर्मेशन रिक्वायरमेंट की आवश्यकता है, तभी ये हंड्रेड परसेंट जाके एक्सचेंज में शो करेगा, नहीं तो नहीं शो करेगा। तो इस केस में क्या है, क्या बोल रहा है कि जहां से पेमेंट आया है, जिस सोर्स से, उसका इंफॉर्मेशन, सेंडर इंफॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करना होगा। तो सेंडर इंफॉर्मेशन में क्या क्या हो दोस्तों, जैसे कि यहाँ पे प्रोवाइड इन्फो पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे, यहाँ पे बोल रहा है कि नेम ऑफ ऑर्गेनाइजेटर, मतलब जिसके माध्यम से आया उसका नाम डालना है। उसके बाद permanent account number, PAN number उसका डालना है, और यहाँ पे किस कंट्री का है वो डालना है, किस स्टेट का है, किस सिटी का है, किस, और उसका पिन कोड, ये सारे इंफॉर्मेशन डाल के आपको नेक्स्ट करना है। तभी आप अगर किसी से यूएसडीटी लिए हैं तो आपका सक्सेसफुली डिपॉजिट होगा आपके एक्सचेंज में। तो मतलब यहाँ पे सिंपली सी है कि अब यहाँ पे जो एफ आई रजिस्ट्रेशन किया गया है, अब इस चीज से बच नहीं सकते हैं, मतलब अब यहाँ पे धोखाधड़ी नहीं हो सकता है और आप क्रिप्टो टैक्स और टीडीएस से बच नहीं सकते। सपोज डेट हमने वॉलेट से, मतलब ट्रस्ट वॉलेट से हम भेज दिए, हमें तो कभी किसी भी प्रकार के वहां पे कुछ देना नहीं पड़ेगा। लेकिन जब हम भेजे आपको, जस्ट एग्जाम्पल हम आपको भेज दिए, लेकिन आप में चला गया लेकिन रिसीव नहीं हुआ, जब तक आप मेरा इंफॉर्मेशन आप वहां पे प्रोवाइड नहीं करेंगे वो हंड्रेड परसेंट नहीं होगा। तो इस केस में दोस्तों आपको क्या करना है, देखिए अगर आप किसी से भी क्रिप्टो, कोई भी क्रिप्टो कॉइन हो, यूएसडीटी हो चाहे बिटकॉइन हो, आप अगर किसी से लेने के लिए सोच रहे हैं, ओके, तो सेंडर का जिससे लेने के लिए सोच रहे हैं उसका पैन कार्ड और उसका जो ओरिजिनल नेम हो वो और उसका डिटेल्स, जो personal details like city, country, इतना चीज लेके आपको रखना है, ताकि दोस्तों यहाँ पे रिक्वायरमेंट होगा तभी आपका ये पैसा 100% डिपॉजिट होगा, नहीं तो नहीं होगा। अगर बाय चांस किसी से किसी से आप कांटेक्ट किए यूएसडी खरीदने के लिए, आपने उसे आईएनआर भेज दिए, वो आपको यूएसडीटी दे दिया, आपको दिखा देगा मेरा डन हो चुका है, वो आप में आ भी गया, लेकिन जब तक सेंडर इंफॉर्मेशन नहीं डालेंगे वो 100% डिपॉजिट नहीं होगा। तो उस केस में क्या होगा दोस्तों कि अगर आप अगले से इंफॉर्मेशन नहीं लेते हैं, उसका पैन कार्ड और पैन कार्ड नाम सब नहीं लेते हैं, तो फिर दोस्तों आपका वो बर्बाद हो जाएगा। फिर आप उस, उस पैसे से कुछ भी काम नहीं कर सकते, वो अटका रह जाएगा जब तक आप सेंडर इंफॉर्मेशन नहीं डालते। तो दोस्तों ये चीज हमेशा ध्यान रखना। सेकेंड, अगर आप P2P trading भी कर रहे हैं तो ये चीज हमेशा ध्यान रखना दोस्तों, P2P trading में भी सेंडर्स का डिटेल्स आपको लेना है, उसका पैन कार्ड सब लेना है, क्योंकि आप सिक्योर हो जाए, नहीं तो इस केस में आप पढ़ सकते हैं। चाहे आप P2P में आप डिपॉजिट करो, विड्रॉल्स कर रहे हो, एक दूसरे का आप यहाँ पे आईडी रिक्वायरमेंट होगा, पैन कार्ड ये सब सारा कुछ आप रखें तभी, क्योंकि अगर आप नहीं लेते हैं तो इस केस में क्या होगा कि जो रूल्स चेंज हुआ है डिपॉजिट विड्रॉल्स पे, उस केस में आपका सक्सेसफुली 100% आपके अकाउंट में पैसा नहीं आएगा। ओके, और अगर आप किसी को भेज भी रहे हैं दोस्तों, ओके, किसी को भेज भी रहे हैं तो वहां पे आपको देना कंपलसरी है, क्योंकि जिसे भेज रहे हैं उसे रिक्वायरमेंट होगा तो आपसे मांगेगा तो आपको देना ही पड़ेगा। तो यही सब अपडेट है दोस्तों बाइनेंस के तरफ से। फिलहाल बाइनेंस कुकॉइन में ये अपडेट आ चुका है, क्योंकि इंटरनेशनल एक्सचेंज है, तो यहाँ पे रिक्वायरमेंट है कि जब भी आप ट्रांजेक्शन्स करेंगे, विड्रॉल्स करेंगे, तो इस चीजों का रिक्वायरमेंट होगा। यहाँ बात करें दोस्तों कितना अमाउंट का, तो फिलहाल अभी अगर देखा जाए ना तो इसे कि थाउजेंड डॉलर से अबव का अगर करते हैं तो फिलहाल इस चीज का रिक्वायरमेंट है, मतलब बिग अमाउंट्स का करते हैं तो, क्योंकि अभी थाउजेंड डॉलर का ही करके देखे जिसमें कि प्रोसेस मांग रहा है। बाकी आप लोग ट्राई कीजिएगा हंड्रेड डॉलर का, अगर उसमें भी मांग रहा हो तो उसमें भी हो सकता है, उसमें भी मांग रहा हो, क्योंकि एफ आई रजिस्ट्रेशन सहित हर एक ट्रांजेक्शन जानकारी ले सकता है। ओके, कोई बड़ी बात नहीं है। तो यही सब रूल है दोस्तों। बाकी क्रिप्टो में ट्रेडिंग कर रहे हैं तो सेफ सुरक्षित रह के ट्रेडिंग करें, P2P scam से बचे, कुछ चीजों को ध्यान में रखते हुए P2P trading करें कि क्रिप्टो डिपॉजिट विड्रॉल्स कर रहे हैं, सेंडर्स का इंफॉर्मेशन लेकर रखें, तभी आप ये सब डिपॉजिट विड्रॉल्स करें। ओके, और बाइनेंस अगर आप यूज करते हैं तो कोई बात नहीं, सेफ सुरक्षित है, यहाँ पे आप ट्रेडिंग कर सकते हैं। इसके लिए जो भी इंफॉर्मेशन होता है दोस्तों हमेशा मैं गाइड आप लोगों को करते रहता हूँ। I hope आप लोग को इन्फॉर्मेशन पसंद आया हो, लाइक कमेंट शेयर कीजिएगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद, जय भारत।